तो वाट्सप गाईज आज आज एक और बेंड नियोडी के साथ वापस से एंड आज की वेली वीडियो भाई साब ओने वाली ये गेम प्ले की वीडियो तो यूस समझ सकते हो आपके गेम प्ले के अंदर क्या होता है जिस आप लास तक लिखना लास में भाई जब क्या ही फा सब्सक्राइब नहीं किया है जो भी नहीं हो तो जो भी नहीं है चैनल पर सब्सक्राइब कर देना बेल आकन के साथ ताके जब भी में वीडियो दालना सबसे पहले नोडिफिकेशन आपको मेरे तो फरस्ट अफोल जहाँ पर क्या होता है यहां पर सबसे पहले हम स्पाडर तो लेकिन वो लोग जो है वो फाइट करके आपस में मर जाते हैं तो अब देखना इस्टब क्या सीन होता यहां पर सबसे पहले भाई सब बहुत सारे बंदे थे लेकिन उन में से भाई कोची बचे थे अब यहां पर एक बंदा आ रहा था जो के डू के साथ था एंड जो इसका टीममेट था पता नहीं कैसा टीममेट था मतलब इसको बचाने के लिए नहीं आ रहा था वो बिचारा घूमे जा रहा था इधर से उदर तो जिस्ट आप देखना अचा मुझे लगा के टीममेट यह तो भाई सब टीममेट यहां नहीं था वो सौमनीक तरफ तरफ जिल्खा होगा जिस्टाब आपने वहां पेस थोड़ा सा लाल लाल हुआ था उसका मतलब इसके कपड़े शो होए थे थोड़े से एंड मैं उसकी तरफ नेड पेकने की कोशिश करता हूं लेकर थोड़ा सा जो है वो फ्लॉप हो जाता है एंड जो नेड है वो इसके उपर नहीं जाता है इसी वासे वो थोड़ा सा बच जाता है अब देखो इसके साथ कैसी फाइट होती है खैर अब देखो इसके मारता हो मैं नहीं मारता देखो अच्छा जी अब ये वाले बंदे ने मैंने जो एक ही सूट पहना वादा एंड इसकी वाद से बाइसाब कुछ मादब आईडिया नहीं होता है फैर अब और अरेंज का लगा सूट था तो काफिसा नजर आता है इसी वाद से मैंने भी और अरेंज का लगाई सूट पहना वाई ताकर तोड़ी से ना इंसाफ ही नहीं हो जाए मेरे उसके साथ है खैर चोड़ो उसको पर यहां पर वह सबसे पहले भाई एक बंदा जो है मतलब जिसको मैंने नौक किया था बचार उसको बहुत जल्दी दी म पर चले आ था तो मुझह नहीं पता था यह जो पुल वाला बंदा जो अनदर गया है वह यही का टीम में चुए तो ही वह डिए था में हूँ तो यह बिलकुल ही अलग टीम थी मतलब कि बिलकुल ही अलग बंदा था जो कि उपर की तरफ चड़ गया था एंड वो किसी का मौका चाहरा था कि कब मुझे मुझे मौका मिले और मैं किसी को मार दू तो यहां पर सब्सक्राइब आते हैं कि दूसरा बंदा भी यह है तो क्या ही मारा मैंने वह जोचारा था पत्ति नहीं हो की अगया है मैंज अब शयाइद से कम टीम अधिशन आ जो है वह फूला था स्कूल के अंधर जो बंदा है ना वह तैमने ता क्योंकि इसक्ति इस्ञान गंवह चथ पर बहुब आद एसका दीम था, इसकशल ही है मतलब उसके उपर वाले बंदे के साथ मतलब मैं डामेज देता हूं वो डामेज देता लेकिन इतनी दिन में भाई साथ पीशे की तरफ से जो इतनी ज्यादा फाइरिंग होनी शुरू हो जाती है अब ये जो बंदे ना इनके साथ मेरी फाइट चल दी थी बहुत पहले से इसी जो ऐसे पहले थोड़ा सा पार्ट जो स्किप कर दिया ये डामेज देता लेकिन ये वाले लोग जो थे वो काफ़ दा सही लोग थे और डूओ था ये देखो इसको कैसे मारते हैं अब पहली बारी में पहली बारी में तो मैं बिलकुल ही मेरा पूरा हाथ से बिलकुल ना हाइपेट हिल गया था और पता है क्यों क्योंकि ये मुझे पता है नहीं था कि ये मुझे कोई आइडिया नहीं था कि ये वाला बंदा जो है वो यहां पर कैम कर रहा होगा मतलब एक तरह से यह अभी अभी आया हो का शायद यह बिलकुल स्टे किया वो ताकि इसका टीममेट आ जाए फिर रश करें तो यहां पर जो हूँ उसने भी डॉप शॉट दिया लेकिन इसके बाद मैंने डॉप शॉट दिया फिर भी हमने नहीं मार पाया इसके बाद जो थी काफी ताद सही गाड़ी तो मैं इसकी गाड़ी उठा के पड़फट से निकल जाता हूँ अब जो स्निमिंग पूल के उपर जो बंदा होता है ना च्छत की तरफ वो वाला बंदा जो है वो इनके हाथों मारा जाता है अब झाल जो पीजा तो मारा गै या ने मुझे जब पता चला है जब मैं इसके सामने से गुजराओं तो इसने मुझे कुछ मीनिंगा तो ऐसे हो सकता है अब देखो यहां पर नहाँ की तरफ अब नहाँ पर एक समने की तरफ एक पूरा कबुरा स्कॉार्ड होता है अब मेरी तो हाला टाइड हो चुके थी क्योंकि यहां पे स्कॉर्ड उसके अंदर पूरा को पूरा 1v4 हो रखा था अब देखो जिस्टाब नेड की शुरू होती है बारिश क्योंकि वो वाले बंदे जो हैं मतलब छोड़ने नहीं वाले थे मुझे अब यहां पर नेड इतना परफेक्ट किया था कि मती पूछो तो यहां भी अुछो यहांने इसके पर नेड किया वह कोफी दावीस होगा लेकिन भाजसाब नुक्छ नहीं होपाया अगर नौक होता तो कॉफी सथा सही रहता है और ज दो नौक कर दिये थे हैं यहां पर अब दो बंदे इनके बच रहे थे और आप देखो उनको कैसे मारेंगे अब क्या करना था एक चट पर नौक था एक यहां पर नौक था तो कोई ना कोई तो रिवाइब देखा किसी को तो मैं यहां पर रश कर देता हूं एंड देखो सौन एक तरफ बैठे के रिवाइब दे रहा था यह वाला बंदा अब एक ही बच रहता है एक था गिली सूट वाला तो उस उसने भाई बहुत ज़्यादा मुझे परशान किया है मतलब इतना ज़्यादा टाइम वेस किया है ना मतलब यहां पर मैं घूमता रहा जो है वो फुल फिनिश कर दिया अब एक एक करके इंगे जो टीममेट से वो सारक सारफ फुल फिनिश होते गए एंड मुझे जो है वो तीन किल्स टोटल मिल गए और अब यहां पर देखो सब सामने के दरफ रूम में बंदा होता है और जैसी मैंनी मॉली की तो मुझे पत बैड लग क्योंकि जिस्ट आप यहां पर देखना होता गया है तो यहां पर एक टीम होती है पूरी की पूरी जो कि मेरे उपर पूरा पूरा रश करती है और देखो जिस्ट आप कहां से पड़ी मुझे गोई तो इतनी ज्यादा पड़ी थी मतलब मैं सोच रहा था करूं गया तो यहां पर देखो तो में मौली भेग दी बचने का कोई फाइदा नहीं था यहां पर हम लोग आउट हो जाते हैं और आउट के साथ सब भाई सब प्लस होता है हमारा एस पे लेकिन फिलाल यह स्पाइडर मैन मोड था तो उस वक्त हमारा एस था तो अभी थोड़ा स प्लस होता है और यह जो है वह चट पर से गन मतलब कि छट पर से भाग जाता है है कि और इसके पास ती शौड़ गन तो देखो अब उसने सोचा हो कि भाई सब प्रिपायर में लेकर ले लेंगे इसको बंदे को नहीं लेकिन भाई यह गलत था एंड मैं सही था क्योंकि मैं हमेशा ही करता है मैं खुद यह करता हूं तो मैंने थोड़ा सा दिमाई यूज करके फट फट से इसको एजली मार दिया जैसी यह भाई निकला लेकिन इतनी तरह में एक भाई साब और आते हैं अपनी लूट देने के लिए तो मैंने बोला आज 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 लूट दे तो भा अब यहां पर इसका बेनिफिट देखो अब यहां पर तीन नॉक कर दिये थे और भाई साब यह लास्ट बच रहाता है जिसने भाई सब मुझे मार दिया यारब मैं उस वक्त ना आई पर उठा के फेक रहता है सजवदार तो खेर चोड़ो आप आउट हो जाते हैं हैर अगर तो अच्छी लगी है सब्सक्राइब कर देना चैनल को बैल आइकन के साथ ताके जब भी मैं वीडियो दानो सबसे पहले नोडिफिकेशन आपको मिले तो मिलते हैं अपनी नेक्स वीडियो के साथ जब तक के लिए बाई बाई